कोविड से लड़ने के लिए ज़रूरी है मजबूत इम्यूनिटी। ये आपको मिलती है सही डाइट और एक्सरसाइज से। पर जब आप कोरोना से लड़ रहे होते हैं तब आपका शरीर कमज़ोर पड़ जाता है, आप एक्सरसाइज नहीं कर पाते। पर एक बार आप कोविड से रिकवर कर गए, आपकी रिपोर्ट नेगेटिव आ गई, फिर तो आप कोई भी एक्सरसाइज कर सकते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। डॉक्टर्स की माने तो कोई भी ऐसी एक्सरसाइज जिसमें आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, यानी कि विगरस एक्सरसाइज, ये बिना डॉक्टर की सलाह के हरगिज़ ना करें। जब कोविड से रिकवर कर रहे होते हैं या फिर नए नए रिकवर किए होते हैं तब कुछ टेस्ट होना बहुत ज़रूरी है। ऐसा इसलिए ज़रूरी है क्योंकि कई पेशेंट्स में कोविड के कारण ब्लड क्लॉटिंग होने लगती है, यानी खून के जो थक्के हैं वो बनने लगते हैं। साथ ही दिल की जो वॉल होती है, जो दीवार होती है, उसकी बीच की जो परत है उसमें आ जाती है सूजन। नतीजा, ठीक होने के बाद भी कुछ लोगों को हार्ट अटैक पड़ सकता है। कुछ पेशेंट्स में सांस लेने की दिक्कत बनी रहती है, इसलिए वेट उठाने से पहले यानी वज़न उठाने से पहले या फिर ज़्यादा भागने दौड़ने से पहले ज़रूरी है कि आप अपने लंग्स की एक्सरसाइज करें। अब वो आप कैसे करेंगे? सबसे पहले तो अपना मुंह बंद रखें और ज़ुबान को ऊपर की तरफ टच करें। नाक के ज़रिए सांस लें, सांस एकदम अंदर की तरफ खींचें। जब आप सांस अंदर ले रहे हैं तब अपना जो हाथ है, जो हथेली है, उसे पेट पर रखें और चाहें तो अपनी उंगलियों को फैला लीजिए। एक बार आपने भरपूर सांस अंदर ले ली तब उसके बाद नाक के जरिए सांस बाहर छोड़िए, यानी कि ऐसे। अब आपने सांस अंदर ले ली, अब इसके बाद आपको सांस बाहर छोड़नी है नाक के जरिए। जरूरी बात, जब आप अपनी सांस को नाक के जरिए बाहर छोड़ रहे हैं तब हम्म की आवाज निकालिए, यानी हम्म। ऐसा 1 मिनट तक करते रहिए और कोई भी एक्सरसाइज जो डॉक्टर लंग्स की ताकत बढ़ाने के लिए करने को कहते हैं वो ज़रूर करिए सलाह लेकर के। ठीक होने के कम से कम 10 दिनों के बाद आप थोड़ी वॉक या फिर हल्की साइकिलिंग कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत होने पर अपनी डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें।